Hello everyone, and this is going to be the end of our Dart course for beginners. This is Asif Taj and welcome back to the Dart Super Duper Master Course. यार ये वीडियो मैं आपको सम अप कर देता हूँ हमने डार्ट कोर्स में क्या सीखा, और आप लोगों ने अगर इस डार्ट कोर्स को स्टार्ट से फॉलो किया है एंड अगर आप लोगों ने असाइनमेंट्स की हैं जो कि मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये जो डार्ट कोर्स रोड मैप का लिंक था वहाँ पर मैंने ऐड कर रखी थी, एंड अगर आपने वो खुद की हैं, गूगल की हेल्प नहीं ली, तो believe me at that stage मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ कि आप कोई भी एक टेक्नोलॉजी चूज़ कर लें, let's say app development या व्हाटएवर, ठीक है, जो भी आप करना चाहते हैं आप उसको चूज़ कर लें, आप उसमें स्टेप इन कर सकते हैं। ये अब इस वीडियो में ना, क्योंकि हमारा डार्ट डार्ट कोर्स ख़त्म हो हो चुका है, लास्ट वीडियो में स्विच स्टेटमेंट वाली मैंने आपको डिस्क्लेमर दे भी दिया था कि Dart course for beginner is end, और यहाँ पर आप लोगों के लिए एक डिस्क्लेमर ये है कि ऊप का कोर्स जल्द आएगा, डार्ट कोर्स, ठीक है, वो भी हम साथ साथ बनाएंगे, लेकिन डार्ट कोर्स यहाँ पर एंड होता है। अब यार मैं आपको बता बता यहाँ पर यह बताना चाहता हूँ कि अगर let's say आपने ना स्टार्ट से फॉलो किया है एंड आपने एक एक कॉन्सेप्ट जो कि मैंने आप लोगों को सिखाया over the period of time और वो आपने सीखा है, ठीक है, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, तो believe me this will help you to stand at the top. Because आप कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर लें, चाहे डार्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, चाहे सी प्लस प्लस हो, चाहे जावा हो, चाहे कॉटलिन हो, चाहे पी एच पी हो, जावा स्क्रिप्ट हो, even Dart is JavaScript, ठीक है। सो जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो यार, अगर आप उनके कॉन्सेप्ट्स इस कोर्स को सीखने के बाद क्लियर हो गए हैं तो आपको कोई एक्स्ट्रा लैंग्वेज सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। You just need to go step in and आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे तो आप इजीली उसमें स्केल कर सकते हैं, ठीक है। So what does it means means कि आपने अब प्रोग्रामिंग सीख ली है, अगर आप किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे शिफ्ट करेंगे तो आपको सिर्फ उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का सिंटैक्स सीखना होगा। अब मैं सम अप कर देता हूँ यार, स्टार्ट से मैंने आप लोगों को सिखाया था, इंस्टॉलेशंस करना सिखाई, एडिटर इंस्टॉल करवाना सिखाया, एडिटर को यूज़ किस तरह से करना है, फर्स्ट प्रोग्राम लिखना सिखाया, हेलो वर्ल्ड से स्टार्ट किया, एंड हेलो वर्ल्ड से स्टार्ट करते करते हम लोग आके फ्यूचर फंक्शंस पे हमने सम अप किया। थोड़ा सा हम हेलो वर्ल्ड से आगे निकले तो मैंने आपको लोगों को प्रैक्टिस करवाना सिखाया, then variables क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होती हैं, आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, इनिशियलाइजेशन क्या होती है, असाइनमेंट्स ऑपरेटर्स क्या होते हैं, if else statement क्या होते हैं, नेस्टेड if else क्या होता है, स्विच स्टेटमेंट्स क्या होती हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, रिटर्न टाइम फंक्शंस क्या होते हैं, वॉइड फंक्शंस क्या होते हैं, लूप्स क्या होती हैं, लिस्ट क्या होता है, ठीक है। ये वो तमाम कॉन्सेप्ट्स हैं जिनसे बड़ी बड़ी एप्लीकेशंस लोग बनाते हैं, ठीक है। यही वो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स यूज़ को यूज़ करते हुए बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स, बड़ी बड़ी एप्लीकेशंस, फेसबुक जैसी एप्लीकेशन, व्हाट्सएप जैसी एप्लीकेशंस डेवलपर्स जो हैं इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करते हुए बनाते हैं। या सॉफ्टवेयर्स हो गए, फेसबुक जैसा सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है, या बड़े बड़े जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं इन्हीं को यूज़ करते हुए कॉन्सेप्ट्स को वो लोग बनाते हैं।
अब आपके लिए खुशखबरी ये है कि अगर आपने ये कोर्स सीख लिया है तो आप लोग मेरा Flutter Dart course easily start कर सकते हैं बूट कैंप ट्वेंटी ट्वेंटी टू। अगर आपको ऐप डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, बट इन केस आपको इंटरेस्ट नहीं है तो मैं आपको नहीं रिकमेंड करता कि आप वो स्टार्ट करें। आपको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है वो आप स्टार्ट करें, चाहे वो वेब डेवलपमेंट हो, चाहे वो डेटा साइंस हो, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपने सीख रही हो, चाहे आप किसी और फील्ड में स्केल करना चाहते हैं, ठीक है। सो मेक श्योर जो आपको पसंद है ना आप उसको चूज़ कर लें, ठीक है। सो यार सम अप कर देता हूँ, सब कुछ मैंने आप लोगों को सिखा दिया। Now it's up to you कि how you can make most out of it, ठीक है। किसी भी चीज़ को देखें, मैंने आपको सिखा दिया, it was my knowledge, मैंने शेयर कर दी, आपने उसमें कितनी प्रैक्टिस की, आपने कितने कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हुए और उन कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करते हुए आप कि, किस तरह से यूटिलाइज़ करके नई चीज़ें बिल्ड कर सकते हैं, नए सॉफ्टवेयर्स बना सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम में आप स्टक हो उसको कितना जल्दी आप सॉल्व कर सकते हैं उन कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करते हुए, that's what really matters, ठीक है। तो यार यही था एंड ऑफ this course. मैं आपको बताना चाह रहा था कि हमने ये सारे कॉन्सेप्ट सीखे हैं एंड अगेन I hope आप लोगों ने इस कोर्स से बहुत कुछ सीखा होगा एज अ बिगिनर, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। एंड यार लास्ट में इतनी मैंने मेहनत की, ऑलमोस्ट थर्टी थर्टी फोर से थर्टी फाइव वीडियोस बनाई हैं इस बिगिनर्स कोर्स के लिए। I hope आपको कोर्स पसंद आया होगा, because because मुझे बहुत अच्छा फीडबैक मिल रहा है इस कोर्स के ऊपर। तो यार मेक श्योर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके अलावा अगर आपके कोई भी घर में बच्चा है, बड़ा है, कोई भी प्रोग्रामिंग सीखना चाहता है, आप उसके साथ इस प्लेलिस्ट को शेयर करें ताकि वो प्रोग्रामिंग ईजीली सीख सके। एंड आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, मेरा फेसबुक ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे सपोर्ट कर सकते हैं, linkedin पे सपोर्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. This is Asif Taj and I will see you in the next playlist. Bye bye.